नमस्कार दोस्तों, टुडे Knowledge यूट्यूब चैनल पे आपका एक बार फिर से स्वागत है। इस वीडियो में आज हम फिजिकल ज्योग्राफी से रिलेटेड मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस करेंगे। वन लाइनर क्वेश्चन है, यानी कि इंपॉर्टेंट पॉइंट जो सिलेबस से कवर किए गए हैं वो हैं। बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है सारे के सारे, हर एग्जाम में पूछे जाते हैं, तो वही आज हम करेंगे। लेकिन उससे पहले जो साथी हमारे इस चैनल से नए जुड़े हैं उनसे रिक्वेस्ट है कि वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें और घंटी के निशान को दबा लें, ताकि जब भी हम कोई नया वीडियो अपलोड करें तो आपको नोटिफिकेशन मिले। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। भूगोल शब्द का शाब्दिक अर्थ है भू प्लस गोल, यानी कि पृथ्वी गोल है। किस विद्वान ने ज्योग्राफी शब्द का पहली बार प्रयोग किया था? एरेटोस्थेनीज ने। किसने किया था ज्योग्राफी शब्द का प्रथम बार प्रयोग? एरेटोस्थेनीज ने। कब किया था? दो सौ छिहत्तर ईस्वी पूर्व। और ये किस देश के विद्वान थे? ग्रीक देश के। भूगोल की वह शाखा जिसमें भौगोलिक तत्वों को प्रकरणों में बांटकर प्रत्येक प्रकरण का अलग-अलग अध्ययन किया जाता है, क्या कहलाती है? क्रमबद्ध भूगोल या प्रकरण विधि। भूगोल की वह शाखा जिसमें भौगोलिक तत्वों को प्रदेशों में बांटकर प्रत्येक प्रदेश के भौतिक तत्वों का अध्ययन किया जाता है, वो कौन सी शाखा है? प्रादेशिक भूगोल। क्रमबद्ध भूगोल का प्रतिपादन किस विद्वान ने किया था? जर्मन भूगोलवेत्ता अलेक्जेंडर वान हम्बोल्ट ने। किसने किया था क्रमबद्ध भूगोल का प्रतिपादन? अलेक्जेंडर वान हम्बोल्ट ने। प्रादेशिक भूगोल यानी कि रीजनल अप्रोच का प्रतिपादन किस विद्वान ने किया? जर्मन भूगोलवेत्ता कार्ल रिटर ने। किसका? प्रादेशिक भूगोल का। कोई दो भौतिक लक्षण, महाद्वीप और महासागर। जीआईएस का पूरा नाम क्या है? ज्योग्राफिकल इंफॉर्मेशन सिस्टम, यानी कि भौगोलिक सूचना तंत्र। किसका पूरा नाम है ये? जीआईएस का। पृथ्वी का मॉडल प्रतिरूप कैसा है? ग्लोब, यानी कि इंग्लिश में इसको जियोइड कहते हैं। पृथ्वी का आकार या पृथ्वी का मॉडल कैसा हो गया? भुआब, यानी सेब की तरह जियोइड हो गया। भूगोलवेत्ता का मूल उपकरण कौन सा है? मानचित्र। और मानचित्र में कितने आयाम होते हैं? दो आयाम। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार एग्जाम में पूछा गया है कि मानचित्र कितने आयाम का होता है? दो आयाम का, टू डी टाइप का होता है। इसमें एक लंबाई और चौड़ाई होती है। कार्टोग्राफी क्या है? मानचित्र बनाने की कला। और जीपीएस का पूर्ण रूप क्या है? ग्लोबल पोजीशनिंग सिस्टम, यानी कि वैश्विक स्थितीय तंत्र।
क्रमबद्ध भूगोल की शुरुआत करने वाले भूगोलवेत्ता का नाम लिखो तो कौन थे? अलेक्जेंडर वान हम्बोल्ट। प्रादेशिक भूगोल का विकास किस विद्वान ने किया? कार्ल रिटर ने। भूगोल कैसा विषय है? एक संश्लेषणात्मक विषय है, क्योंकि यह क्षेत्रीय संश्लेषण का प्रयास करता है। और इतिहास कैसा विषय है? कालिक विषय है। भौगोलिक अध्ययन का चौथा आयाम कौन सा है? समय। भूगोल का उद्देश्य धरातल की प्रादेशिक या क्षेत्रीय भिन्नता का वर्णन एवं व्याख्या करना है। भूगोल की यह परिभाषा किस विद्वान ने दी थी? रिचर्ड हार्टशोर्न ने। भूगोल धरातल विभिन्न भागों के कारणात्मक रूप से संबंधित तथ्यों में भिन्नता का अध्ययन करता है। भूगोल की परिभाषा किस विद्वान ने दी? अल्फ्रेड हेटनर ने। प्राचीन काल के किस विद्वान ने मनुष्य पर पर्यावरण के प्रभावों का उल्लेख किया था? हिपोक्रेट्स ने। भूगोल के अध्ययन की दो तकनीकों के नाम कौन कौन से हैं? एक मानचित्रण विधि और दूसरी मात्रात्मक विधि। यानी भूगोल का अध्ययन किन दो तकनीकों से किया जाता है? एक तो मानचित्रण विधि से और दूसरा मात्रात्मक विधि से। सबसे पहले किस विद्वान ने सूर्य की किरणों के कोण मापकर पृथ्वी की परिधि का आकलन किया था? एरेटोस्थेनिस ने। उस विद्वान का नाम बताइए जिसने नील नदी के डेल्टा यानी कि मिस्र देश के बनने की प्रक्रिया का सर्वप्रथम कारण सहित वर्णन किया था, हेरोडोटस ने। मनुष्य के कार्य प्रकृति द्वारा निर्धारित होते हैं, यह कथन किस विद्वान का है? रैटजेल का। पुनर्जागरण काल कौन सा था? तेरहवीं शताब्दी से सत्रहवीं शताब्दी के बीच का काल कौन सा काल था? पुनर्जागरण काल। वह भूगोलवेत्ता कौन सा था जिसने भौतिक भूगोल और मानव भूगोल में संश्लेषण का समर्थन किया? एच जे मैकिंडर ने। किन दो भारतीय भूगोलवेत्ताओं यानी वैज्ञानिकों ने सर्वप्रथम पृथ्वी के आकार का वर्णन किया था? आर्यभट्ट और भास्कराचार्य ने।
पारिस्थितिकी क्या है? पृथ्वी पर जीव जंतुओं और उनके पर्यावरण के अंतर संबंधों का अध्ययन क्या कहलाता है? पारिस्थितिकी। भूगर्भ विज्ञान भूतकाल का भूगोल है और भूगोल वर्तमान का भूगर्भ विज्ञान है। यह कथन किस विद्वान का है? डेविस का। भूगोल वह विज्ञान है जिसमें पृथ्वी का मानव के घर के रूप में अध्ययन किया जाता है। यह कथन किस विद्वान का है? डडले स्टैम्प का। मानचित्र बनाने की कला का ज्ञान किस विद्वान ने दिया था? टॉलमी ने। ब्रह्मांड को समझने का सबसे पहला प्रयत्न या प्रयास किस विद्वान ने किया? आर्यभट्ट ने। भूगोल का उद्देश्य है पृथ्वी का मानव के संसार के रूप में वर्णन है। यह कथन किस विद्वान का है? वाइडल डी ला बलास का। प्रकृति मंच प्रदान करती है और यह मनुष्य पर निर्भर है कि वह इस पर कार्य करे। यह कथन किस विद्वान का है? यह भी वाइडल डी ला बलास का ही कथन है। जैव मंडल की सर्वप्रथम संकल्पना किसने दी? एडवर्ड सवेस ने। और ये कहाँ के भूगोलवेत्ता थे? ऑस्ट्रेलिया के। पृथ्वी का आकार ध्रुवों पर कैसा है? पृथ्वी ध्रुवों पर क्या है कि थोड़ी सी चपटी है। वृक्ष पर्यावरण से कौन सी गैस का शोषण करते हैं? कार्बन डाइऑक्साइड गैस का। पृथ्वी पर जैवमंडल कहाँ मिलता है? तो पृथ्वी पर जैवमंडल कहाँ मिलता है? जहाँ स्थल मंडल, जलमंडल और वायुमंडल का मिश्रित रूप जहाँ होता है, अर्थात इन तीनों मंडलों में जहाँ पर जीवन संभव है वहाँ जैवमंडल है। और जैवमंडल का विस्तार कहाँ से कहाँ तक है? महासागरों में 9000 मीटर की गहराई तक और स्थल के नीचे 300 मीटर की गहराई तक। और वायुमंडल की बात करें तो वायुमंडल में 5000 मीटर की ऊंचाई तक जैवमंडल का विस्तार है। चिपको आंदोलन किस राज्य में हुआ था? उत्तराखंड में। चिपको आंदोलन का नेतृत्व किसने किया था? गौरा देवी ने। और चिपको आंदोलन क्यों हुआ था? पेड़ों की कटाई को रोकने के लिए।
चिपको आंदोलन के जनक किन्हें कहा जाता है? सुंदरलाल बहुगुणा और चंडी प्रसाद भट्ट को। चिपको आंदोलन को किस अन्य नाम से भी जाना जाता है? पेड़ आलिंगन आंदोलन के नाम से। और चिपको आंदोलन को कर्नाटक में किस नाम से जाना जाता है? अप्पिको आंदोलन। कन्नड़ भाषा में इसको क्या कहते हैं? अप्पिको आंदोलन। चिपको आंदोलन में लोगों ने पेड़ों को कैसे बचाया था कि जब कंपनी वाले लोग पेड़ काटने आए तो वो लोग पेड़ों से चिपक गए। चिपको आंदोलन में अप फाइव का क्या अर्थ है? तो अप फाइव का क्या अर्थ है? फ़ूड, भोजन, फूडर, चारा, फ्यूल, ईंधन, फाइबर, यानी कि रेशा और फर्टिलाइज़र, उर्वरक का काम करते हैं पेड़। पृथ्वी की आयु कितनी है? चार पॉइंट छह अरब वर्ष या 460 करोड़ वर्ष। समय की सबसे लंबी अवधि कौन सी है? इयोन। चार पार्थिव ग्रह कौन कौन से हैं? तो जो आरंभिक चार ग्रह हैं वो पार्थिव ग्रह हैं और वो कौन कौन से हैं? बुध, शुक्र, पृथ्वी और मंगल। सूर्य और क्षुद्र ग्रहों के बीच कौन से ग्रह मिलते हैं? पार्थिव ग्रह। कौन से ग्रह जोवियन ग्रह या बृहस्पति तुल्य ग्रह भी कहलाते हैं? तो वो कौन कौन से हैं? बृहस्पति, शनि, अरुण और वरुण। इन्हें बाह्य ग्रह भी कहा जाता है। पृथ्वी की उत्पत्ति कितने वर्ष पहले हुई? चार पॉइंट छह अरब वर्ष पहले। पृथ्वी पर जीवन कितने वर्षों पहले आरंभ हुआ? 380 करोड़ वर्ष पूर्व। और पृथ्वी कितने वर्षों तक निर्जीव थी? शुरू के 80 करोड़ वर्षों तक। बिग बैंग सिद्धांत कब और किसने प्रस्तुत किया? 1920 में एडविन हबल ने। तो दोस्तों, ये थे आज के वन लाइनर क्वेश्चंस। आगे के क्वेश्चन नेक्स्ट वीडियो में लेकर आऊंगा। तब तक के लिए धन्यवाद।